आज मैं आपको explain करने वाला हूँ 1988 की मुवी बिग इस मुवी में 13 साल का एक बच्चा चाहता है कि वो बड़ा बन जाए और दूसरे दिन वो बड़ा बन भी जाता है वो directly 30 साल का हो जाता है उसके लाइफ में फिर क्या क्या होता है यह इस मुवी की storyline है टॉम हैंग जैसे बहुत ही अच्छे actors इस मुवी में है मुवी स्टार्ट होती है और हमें हमारे मुवी का lead character दिखता है 13 साल का जॉश अपने computer पर game खेल रहा होता है उसे computer में बहुत सारा interest होता है थोड़ी देर बाद वो बाहर खेलने जाता है उसका एक best friend होता है Billy उसके साथ वो खेलता है खेलने के बाद वो hangout कर रहे होते है लड़कियों के बारे में बात कर रहे होते है तभी Cynthia Josh को देख कर हसती है Billy उसे बोलता है कि तुम उसे अच्छे लगते हो Josh को भी वो पसन आती है तो उसे बहुत ही अच्छा लग रहा होता है फिर वो दोनों घर आ जाते है वो जब घर आते है तो उसके parents उसकी room में उसके sister को shift कर देते है उसकी एक छोटी सी sister होती है उसकी crib वो वहाँ उसके room में shift कर देते है उसी ही अच्छा नहीं लगता पर इसके against वो कुछ भी नहीं कर पाता फिर next scene में हमें Billy दिखाया गया है Billy के घर में हमेशा जगड़ी चलते रहते है Billy एक अच्छा लड़का होता है जो अपने family को help करता है रात में जब Josh और Billy दोनों सोने को जाते है तो अपने walkie-talkie में वो बात करते है Josh की mother उसे walkie-talkie burn करने को बोलती है Billy और Josh की उस walkie-talkie पर बात होती है और Billy Josh को बोलता है कि Cynthia तुमें भी पसंद करती है वो पहले जिस लड़के को पसंद करती थी उनकी अब fight हो चुकी है तो इसलिए तुम्हारा अब chance है एकस दिन उनके शेहर में roller coaster आई हुई होती है Josh के parents उसे फिर वहाँ लेकर जाते है वहाँ उसे Cynthia भी दिखती है Cynthia एक ride पर जाने वाली होती है तो Josh भी वहाँ जाना चाता है वो उसके parents से पैसे लेता है और उन्हें जाने के लिए बोलता है वो वहाँ जाकर वहाँ खड़ा हो जाता है Cynthia भी उसे बात करने लग जाती है Cynthia उसे पूछती है कि क्या तुम इस ride पर पहले गए हो तो वो बोलता है कि हाँ मैं यहाँ पहले गए हूँ वो डर रही होती है फिर एक लड़का Cynthia के यहाँ आकर वहाँ खड़ा हो जाता है एक्चल में Cynthia उसके साथ डेट पर आई हुई होती है इस ride के लिए लाइन होती है वहाँ फिर वो Josh को आगे कर देते है Cynthia Josh के साथ नहीं आने वाली होती ride का जो supervisor होता है वो बोलता है कि तुम्हेरे height बहुती कम है तो में ये ride नहीं कर सकते उससे बहुती stupid feel होता है फिर वो वहाँ से चला जाता है उसके पास ride के लिए जो पैसे होती है वो तो होती ही है तो इसलिए वो वहाँ घुमता है वहाँ घुम्दे घुम्दे वो एक गेम की मशीन पर आ जाता है यह एक Zoloft मशीन होती है यह जालो नहीं हो रही होती तो Josh उसे धक्का देता है उसमें पैसे डालता है और यह जो गेम होता है उसमें उसे पुछा जाता है कि तुम एक विश मांग सकते हो फिर वो विश करता है कि वो बड़ा बन जाए थोड़ी देर बाद उसे एक कार्ट मिलता है और उस कार्ट में लिखा होता है कि तुमारी विश ग्रांट हो चुकी है इसे यह मशीन बहुत ही अजीब लग रही होती है जब वो देखता है तब उसका प्लग जो होता है वो ओनी नहीं होता फिर वो वहाँ से भाग जाता है पात में हमें एक जोर का तुफान आया होँआ दिखता है जब सुबा होती है तो नीचे से जौश की मदर उसे उठाती है जौश जाकता है और बात्रूम में जाता है बात्रूम में जाकर देखता है तो वो बड़ा हो चुका होता है बात्रूम में जाकर देखता है अपने आईस को फिर से वाश करता है और देखता है पर वो अब सचमुच में बड़ा हो चुका है उसके height बड़ी हो चुकी होती है उसके चाती पर hairs होती है और वो बहुत ही आश्यर चकित हो जाता है वो भाग कर अपनी room में जाता है वो कपड़े पहनने के कोशिश करता है पर उसके अपने old कपड़े अब उसे नहीं आते वो उसके pen में एक card देखता है उसमें लिखा होता है कि तुम्हारी visa grant हो चुकी है फिर वो अपने father के sweatshirt में घर से निकल जाता है उसके mother को मालूम नहीं होने देता फिर वो उस जगा जाता है जिस जगा वो कल रात था पर अब वहाँ कुछ भी नहीं होता वो फिर जब घर जाता है तो अपनी mother के सामने आता है उसके mother को लगता है कि कोई उसके घर में अचानक से गुश गया है क्योंकि आप Josh बड़ा हो चुका है तो वो उसे पैचानती न निकालता है तो और भी उसकी mother डर जाती है और police को call करती है Josh वहाँ से डर कर भाग जाता है फिर वो भाग करके directly school आ जाता है बिली खेल रहा होता है बिली जब break पर आता है तो वो उससे बात करना जाता है बिली बहुत ही डर जाता है उसे लगता है कि यह stranger मुझसे क्यों बा जाता है उसका जो सामान होता है वो एक bag में भर कर वो इसके लिए लेकर आता है वो उसे बोलता है कि अब हमें चलना चाहिए वो हमें फिर बेस्टॉप पे दिखाए गए है बिली उसे अपने parents के कुछ पैसे देता है वो दोनों फिर अब New York जाने वाले होते है यह जो फेर जोलॉप मशीन को वहाँ ढूंडने वाले होते है और फिर वो उस जोलॉप मशीन को ढूंड कर सब ठीक करने वाले होते है जब वो दोनों New York आते है तब उन्हें वहाँ का environment कुछ अच्छा नहीं लगता उन्हें वहाँ ड्रगिस मिलते है कुछ प्रोस्टेटूट भी वहा पास उतने पैसे नहीं होते तो बिली उससे बोलता है कि तुम्हें यही रहना पड़ेगा यह जो होटल होता है इसमें वाइलन्स की आवाज आती रहती है गंशॉट्स वेगरा सब यहां सुनाई देता है बिली वहाँ से जा रहा होता है तो जोश उससे पुछता है तो वो बहुत सारे आर्केट शॉप विजिट करते है और ढूनते है कि वो जोलॉप मशीन वहाँ है या नहीं फिर उनका प्लान होता है कि वो सीटी के जो भी फेर्स होते है उनकी लिस्ट लेंगे तो इसलिए वो एक ओफिस में जाते है वहा कि जो लेडी होती है वो उन्हें इसके लिए एक फॉर्म फिल करना होगा वो बोलती है कि वेटिंग पेरेट फोर विक्स का होता है जोज बहुत ही डर जाता है वो बिली से बोलता है कि मैं इतने फोर विक्स क्या करूंगा बिली उसे बोलता है कि तुम कुछ भी जॉब वगरा कर सकते हो फिर वो दोने एक टॉइज शॉप में होता है, मैकमेलीन टॉइज इस कमपनी का नेम होता है, बिली जब इंटर्व्यू में जाता है, तो इंटर्व्यू लेने वाला उसे बोलता है, कि तुम्हें 4 साल का experience है, वो बहुत impressed हो जाता है, फिर बिली को वो जॉब मिल जाती है, इस इंटर्व्यू के सीन में ही हमें सुजन दिखाई गई है, सुजन वहां marketing में काम करती है, सुजन की secretary अच्छे से काम नहीं कर रही होती, इसलिए वो उस interviewer के सामने आती है और बोलती है, कि तुम्हें मुझे अच्छी सी secretary देनी चाहिए, उसके office में एक co-worker को बच्चा होने वाला होता है, उसके लिए सब celebration कर रहे होते हैं, पर सुजन उसमें भी शामिल नहीं होती, जब वो अपने office में आकर बैठती है, तो testing के लिए उसे एक doll दी जाती है, वो उस dog को भी fake देती है, वो उस doll को भी fake देती है, वो बहुत ही irritated होती है उसके job से, वो थोड़ी भी खुश नहीं होती, next scene में हमें दिखाएगा है कि Josh अब computers पे है, वो बहुत ही fast काम कर रहा होता है, तो उसका co-worker उसे बोलता है, कि तुम्हें इतना fast काम नहीं करना चाहिए, तुम अगर बहुत ज़्यादा काम करोगे, तो हमारी job भी जा सकती है, सुजन का boyfriend होता है Paul, वो भी marketing में होता है, सुजन और Paul ने एक पूरी toys की line ही create की होती है, पर वो line drop हो जाती है, क्योंकि उनके sales उतने अच्छे नहीं आ रहे होते, सुजन परिशान होके Paul से मिलने आती है, Paul को उससे इतना ज़्यादा फरक नहीं पढ़ रहा होता, नेक सीन में Josh अपनी मदर को call करता है, अपनी मदर को call करकर वो बोलता है, कि तुमारा बच्चा ठीक है, वो जल से जल घर आ जाएगा, उसकी मदर डर जाती है और बोलती है, कि उसे कुछ भी मत करो, अगर तुमने उसे कुछ किया, तो तुम तुमारी पूरी जिन्दगी पच्चता होगे, उसकी मदर उसे एक प्रूफ मांगती है, कि Josh अच्छा है, ठीक है, फिर Josh उसे पुछता है, कि तुम ऐसी कुछ चीज बताओ, इस सिर्फ Josh को ही पताओ, फिर वो उसे बोलती है, कि मैं वो जब छोटा बच्चा था, तो उसे एक लोरी सुनाती थी, उसका नाम मुझे बताओ, फिर Josh उसे सिंग कर कर बताता है, उसकी मदर रोने लग जाती है, नेक सिर्फ में सुजन, पॉल और कमपणी का हेड़ जो होता है, मैक मिलन, वो सब रस्ते से जा रहे होते हैं, सुजन और पॉल उसे सब स्टाटिस्टिक समझा रहे होते हैं, और फिर वो Josh से टकरा जाते हैं, Josh बहुत ही जल्दी में होता है, क्योंकि उसे जल से जल काम खतम करना होता है, तो उसके बॉस मैक मिलन उसे बहुत ही इंप्रेस हो जाते हैं, वो पॉल को बोलते हैं कि हसल जिन्दगी में जरूरी है, कमपनी में बहुत ही अच्छा काम करता है, और उसे एक पेचेक मिलता है, 142 डॉलर्स का ये पेचेक होता है, और ये देखकर वो बहुत ही खुश हो जाता है, उसके को वर्कर्स को वो कम लग रहा होता है, पर इसके लिए भॉर्चन होती है, फिर वो अपने फ्रेंड के साथ बैंक आता है, बैंक में लेड़ी उसे पुछती है कि तुम्हें ये कैसे चाहिए, तो बिली और वो डिसकस करते हैं और सब एक एक डॉलर्स में वो सब पैसे लेते हैं, वो बहुत ही खुश होते हैं और पुरे दीन भर वो मज़े करते हैं, राद में सब खा पीकर जॉश बोलता है कि मेरा पैट बहुत ही दुख रहा है, उन्होंने बहुत ही एंज़ाइ किया होता है, राद में अब जॉश का पैट दुखने लग जाता है, तो वो अपने फादर को कॉल करता है, जॉश फिर सेल्स रिपोर्टर का एक ढोंग लेता है और अपने फादर से पुछता है कि हम एक सर्वे कर रहे हैं, तो अगर आपके बच्चों को रात में कुछ पेट वेगरा दुखे, तो आप क्या देंगे, उसके फादर उसे मेडिसीन का नाम बताते हैं, जॉश फिर वो लेकर सो जाता है, निगस दिन जॉश सिड़्ी में घुम रहा होता है, तो एक टॉई की शॉप में जाता है, वो सब टॉइस से खेलने लग जाता है, वहाव अपने बॉस मिगमिलन से टकरा जाता है, वो दोनों एक toy के बारे में बात करते है जॉस तो अंदर से 13 साल का लड़काई है इसली उसे toys के बारे में बहुत अच्छे से पता होता है उसकी insight बहुती accurate होती है ये उसके boss को बहुती अच्छा लगता है फिर वो घुमते घुमते उस टॉय शॉप में एक फ्लोर पियानो पे आ जाते हैं जॉस उस पियानो से खेलने लग जाता है और उसे वो पियानो बजाना आच्छा लगता है तो वो उसे बचाने लगता है उसके boss भी उस piano को जानते हैं कैसे play करना है तो वो दोनों एक tune play करते हैं सारे लोग उनके आसपास खड़े हो जाते हैं और वो दोनों एक moment share करते हैं इसन में हमें दिखता है कि Susan और Paul डिसकस कर रहे होते हैं Paul Susan को बता रहा होता है कि Josh को promotion मिल चुका है Josh का head हो चुका होता है Paul से भी बड़ा office Josh को मिल गया होता है Josh के boss को बहुत ही अच्छी लगती है Josh की insight तो इसलिए उसे promotion मिल जाता है फिर Billy Josh के office में आता है Josh उसे बोलता है कि यहाँ बहुत सारे toys है इन toys से मैं खेलता हूँ और सब को बताता हूँ कि मुझे यह कैसे लगे यह उसका job होता है Billy को बहुत ही अच्छा लगता है कि ऐसा भी job कितना अच्छा है next scene में Susan और Paul अपने apartment में होते हैं और वो discuss कर रहे होते हैं कि यह Josh कहा से आया है Paul बोलता है कि मैंने बहुत जगा ढूनने की उसे कोशिश की पर मुझे Josh का कोई भी पता नहीं मिला next scene जो है यह एक meeting होती है Macmillan उसके सब employees यहाँ Paul भी होता है Josh भी होती है और Susan भी होता है Paul सब number उन्हें बता रहा होता है वो बोल रहा होता है कि कैसे market growth हुई है वो एक new toy भी try करने वाले होते है यह एक building होती है जो robot में convert हो जाती है Paul meeting खत्व होने के बाद बोलता है कि कि किसी को कुछ question हो तो वो पूछ सकता है Josh बोलता है कि यह कैसा toy है मुझे यह समझ में नहीं आया Paul को question समझ में नहीं आता तो Josh बोलता है कि यह एक सिर्फ एक building है जो robot में connect हो जाती है इसे खेलने में मज़ा नहीं आएगा वो बोलता है मज़ा तब आएगा जब robot कुछ चीजों में बदल जाए यानि कि यह robot अगर bug में transform हो गया तो यह बहुत ही अच्छा हो सकता है सब को यह idea बहुत ही अच्छी लगती है Macmillan को भी यह idea पसनाती है Paul यह सब personally लेता है उसका toy reject हो जाता है इसलिए वो बहुत ही hurt हो जाता है Susan से वो यह सब बात करता है फिर Josh और Billy अपने लिए apartment देखते हैं दोनो अपार्मेंट रेंड कर लेते हैं और उसमें सब खेलने की चीज़े लेते हैं फिर वो दोनों हमें city में दिखाए गए हैं गेम्स खेल रहे होते हैं बहुत सारी अच्छे चीज़े वो कर रहे होते हैं Josh अपने मदर को लेटर लिखता है वो उस लेटर में लिखता है कि मैं बहुत मज़े कर रहा हूँ मैं बहुत भी जाता हूँ मैं पार्क में भी जाता हूँ मैं ठीक हूँ इस लेटर में वो लिख रहा होता है नेक सिन में Josh को पार्टी में जाना होता है तो बिली और वो सूट के शॉपिंग में आते जब वो उस शॉप में आते तो उसके ओनर को हैरान कर देते फिर जॉश को एक बहुत याड़ पटातर सूट पसन आता है वो सूट पहन कर ही वो पार्टी में आ जाता है जब वो आता है तब सब उस पर हसने लगते है इस पार्टी में सूजन और पॉल होते है पॉल हमेशा बिजनेस के बाती करता रहता है इसलिए सूजन उसके डेबल से उटकर चली जाती है फिर वो मैकमिलन से बिजनेस के बात करना चाती है और Macmillan उसे बोलते है कि एक party है तुम्हें drinks लेने चाहिए तुम्हें enjoy करना चाहिए Josh नहीं नहीं चीजे सब try कर रहा होता है अलग-अलग चीजे वो खा रहा होता है फिर Susan आकर उसे बात करना चाती है वो बोलती है कि ये बहुत boring party है हर party में same ही बाते सब करते रहते है और हमेशा एक ही बाते होती रहती है Josh को वहाँ का खाना पसंद नहीं आ रहा होता फिर Susan उसे बोलती है कि चलो हम अब बाहर जाते है company के car में बैठते है Susan बोल रही होती है कि office में हम किसी को भी जान नहीं सकते अच्छे से तुम्हें उसे जानना होगा तो तुम्हें date पर वेगरा ही जाना पड़ता है Josh पर उसकी बाते वेगरा नहीं सुन रहा होता वो गाड़ी सही खेल रहा होता है गाड़ी की windows को हाथ लगाता है locks वो उपर नीचे करता है फिर वो गाड़ी के रूप से बाहर देखने के लिए खड़ा हो जाता है Susan को भी उपर बुलाता है वो Susan को बोलता है कि ये मेरी apartment थी Susan और वो फिर उसके घर आ जाते है Susan उसे बोलती है कि इतनी जल्दी मुझे तुमारे साथ नहीं सोना चाहिए Susan अंदर आकर जब देखती है तो उसे उसका घर बहुत ही अज़िब लगता है वो आट रैमपोलन भी होती है उसे देखकर वो excited होती है पर वो वो खेलना नहीं चाती फिर Josh उसे बोलता है कि तुमें इस पर चड़ना चाहिए तो इम बहुत ही मजाएगा Josh उसके shoes वगरा निकालता है और फिर उसे jump करना सिखाता है फिर वो रात में games खेलते है जब वो सोने जाते है तो उनका एक proper bed नहीं होता Josh आता है और उपर जाकर सो जाता है उनके बीच रात में कुछ भी नहीं होता नेक्स दिन Susan और Paul गार में होते पॉल फिर से अपने business के बाते कर रहा होता है तो Susan फिर गारी से खेलने लग जाती है वो रेडियो चेंज करती है फर पॉल उसे बोलता है कि ऐसे बच्चों जैसा क्यों कर रहे हो सुजन के चेहरे पर smile आ जाती है पॉल को समझ में नहीं आता कि Josh कैसा है तो इसलिए वो उसे गेम खेलने के लिए invite करता है पॉल उसे गेम के सब टम सिखाता है और जब वो खेलने लग जाते है तो Josh जीतने लग जाता है फिर पॉल चिटिंग करने लग जाता है Josh और पॉल की फिर लड़ाय हो जाती है Paul उसे पंच कर देता है जॉश के नाग से खुन आ रहा होता है तो सुजन उसे टेंड कर रही होती है वो उसे बोलती है कि पॉल तुम से डरता है इसलिए वो ऐसा करता है जॉश उसे बोलता है कि तुम भी उसके साथ ही काम करती हो उसके जैसा ही तुम काम करती हो पर तुम कि इतनी अच्छी हो सुजेन फिर उसे किस करती है रात में जॉश उसके बॉस के साथ बेटा हुआ होता है उसके जॉश एक रिपोर्ट पर काम कर रहे होते है इनकी प्रॉब्म यह होती है कि 13 साल के बच्चे को कैसे वो अपने टॉइस सेल कर पाए वो बोलते है कि 13 साल के लड़के को सिर्फ 13 साल के लड़की चाहिए होती है उसे टॉइस में इंटेस नहीं होता उसे अब realize होता है कि जिस age में वो अब आ चुका है बड़ा हो चुका है तो इस age की ही Susan है इसकी अब वो girlfriend हो सकती है यह इसको realize होता है Next दिन Josh का बड़े होता है तो Billy उसे एक restaurant में लेकर जाता है Billy को पूरा दिन उसके साथ spend करना होता है पर Josh बोलता है कि मुझे कुछ लोगों से मिलना है मैं तुम्हें call करूंगा यह बोल कर Josh वहाँ से चला जाता है फिर Josh Susan के पास आता है Susan के apartment में आकर वो बैठता है पर वो बोर हो रहा होता है इसलिए वो फिर एक fair में जाते है वहाँ वो बहुत ही मज़े करते है रोलर कोस्टर पर जाते है डांस फ्लोर भी होता है वहाँ जाकर वो डांस करते है Susan बोलती है कि मैं तुमारे जैसे आदमी को कभी नहीं मिली मैं जिन भी लोगों को डेट करती हूँ उनके पास शुपानी के लिए बहुत कुछ होता है तुम उससे कुछ भी नहीं चिपाते फिर जॉस उसे किस करता है फिर वो उसे अपने अपार्मेंट मर लेकर आती है और वो दोने इंटिमेट हो जाते है नेक्स दिन जब वो ऑफिस में आता है तो बहुत ही खोश होता है सुजन उसके एक फ्रेंड के डिनर होता है वहाँ भी लेकर आती है सुजन की फ्रेंड की फैमिली होती है उसका एक बच्चा भी होता है और उसे अलजेब्रा में प्रॉल्लम आ रहा होता है जौश का अलजेब्रा अच्छा होता है तो उसे हेल्प करता है सुजन की फ्रेंड उसे बोलती है कि तुम्हारा बॉइफरेंड बहुत ही अच्छा है नेक्स सीन में हमें दिखता है कि बिली के पास अब लिस्ट आ चुकी है जो नियॉक में सब फेर से यानि कि अब उसे वो जोलाप मशीन मिल जाएगी नेक्स सीन में जौश एक बुक स्टैंड पर होता है वहाँ उसे दीखता है कि तेरा साल के जो बच्चे होते है उन्हें कॉमिक्स में बहुत ही इंट्रेस्ट होता है उसे फिर आइडिया आता है कि अगर हम एक डिजिटल कॉमिक्स बना सके तो बहुत ही बढ़िया हो सकता है वो सुजन को यह आइडिया समझाता है वो बोलता है कि हम कॉमिक्स में जो कैरेक्टर से उनकी चॉइसे हम बच्चों को दे सकते हैं यानि कि बच्चे चॉइसे करेंगे और उस तरह से स्टोरी लाइन बदल जाएगी हम अलग-अलग डिस्क से बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं सुजन को भी यह आइडिया अच्छा लगता है सुजन को उसकी और जोश की रिलेशनशिप कहा जा रही है यह पता करना होता है तो जोश से पूछती है जोश को यह समझ में नहीं आता तो सुजन उससे पूछती है कि मैं तुमारी लिए क्या हूँ जोश फिर उसे प्लेफुली मारता है और उसके साथ कुस्ती करने लग जाता है बिली जोश को कॉल करने की कोशिश करता है पर जोश उसके आइडिया में बहुती बीजी होता है तो बिली उसको कॉल नहीं कर पाता बिली उससे बात नहीं कर पाता वो लेट नाइट भी काम कर रहे होते है तो सुजन उसके बॉस से मिलती है उसका बॉस उसे बोलता है कि तुम मुझे अब बहुत ही खुश लग रही हो मैं तुम्हारे दोनों के लिए हैपी हूँ यानि कि जॉश और उसकी जो जोड़ी होती है वो देखकर उसके बॉस को बहुत ही अच्छा लग रहा होता है फिबिली फ्रस्टेड़ेड होकर जॉश के ऑफिस में आ जाता है वो बोलता है कि मुझे सब लिस्ट मिल चुकी है तो मैं सिर्फ अब कॉल करना है और तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारा जोलोप मशीन कहा है जोश बोलता है मैं बहुती काम में हूँ और उनकी वहाँ फाइट हो जाती है बिली बोलता है कि मैं तुम से थ्री मन से बड़ा हूँ और ये बोलकर फिर वो वहाँ से चला जाता है बिली रात में जब घर आता है तो Josh से जो जिस radio phone से बात करता था उस phone से एक आवाज आती है वो दोना neighbor से होते है तो वो देखता है कि Josh की mother उस radio को देख रही होती है Josh की mother से वो फिर वो बात करता है Josh की mother उसे बोलती है कि उसका birthday था मैंने उसके लिए gift भी लाया था वो gift वो Billy को दिखाती है वो उसे बोलती है कि जब तक Josh नहीं आ जाता तब तक तुमें इसे खेलना है तो तुम खेल सकती हो पर Billy उसे रख देता है और बोलता है कि मैं इसे नहीं रख सकता Josh थोड़े ही दिन में घर वापस आ जाएगा Josh बहुती काम करकर रात में ठक जाता है और फिर से अपना वीडियो गेम खेलता है यह वही वीडियो गेम होता है जो हमें वो मूवी के पहले में खेलते हुए दिखाता फिर वो फिर से अपने टाउन में जाकर सब विजिट करता है उपने फ्रेंड्स देखता है अपना नेबर होड देखता है और फिर उसे फिर से वापस जाना होता है फिर वो घर आकर सुसेन से बात करता है वो सुजैन को बोलता है कि मुझे घर जाना है मेरी अलग लाइफ है और मुझे वहाँ वापस जाना है सुजन बोलती है मुझे लगा ही था कि कुछ तो गड़बड़े तुम इतने अच्छे होई नहीं सकते तुम्हारी फैमिली है और तुम्हें वहाँ जाना है ना जॉज बोलता है कि मैं 13 साल का एक छोटा बच्चा हूँ सुजन को लगता है कि ये कपिंट मेंट से डर रहा है इसलिए ये सब बोल रहा है वो उसे समझाने की कोशिश करता है वो बोलता है जॉलॉप मशीन थी और इसमें मैंने एक वीश की थी इसलिए मैं छोटा बन गया था सुजन को ये कुछ भी बिलिव ने होता और वो सोने चली जाती है जब नेक्स दिन वो उटती है तो वो जॉश के पॉकिट टेक करती है उससे जॉलॉप मशीन से तुमारी वीश ग्रांट हो गई है एसा जो चीट निकल थी है वो वह वहाँ देखती है वो फिर सब चीज़े सोचने लगती है जॉश का अपार्मेंट, जॉश का रहना जॉश की सब बाते ये सब वो फिर से रिकॉल करने लग जाती है उसे थोड़ा थोड़ा बिलीव होने लग जाता है बिली के पास सब फेर्स की लिस्ट होती है और उनके numbers भी होती है तो Billy सबको call करता है और उनसे पुछता है कि क्या उनके पास Zolop machine है और उसे पता चल जाता है कि कहां वो machine रखी हुई होती है फिर वो Josh के पास आता है और उसे वो address देकर चला जाता है वो उससे कुछ भी बात नहीं करता Josh की अब meeting हो रही होती है जो comic book का idea होता है वो सबको बता रहा होता है सबको idea पसन आता है पर Paul को वो idea पसन नहीं आता Josh अपना idea बता कर उस meeting से निकल जाता है Suzanne भी उसके पीछे भागती है Billy उसके office के नीचे ही होता है पर Josh एक taxi लेकर आगे चला जाता है उसे उसकी taxi देखती है वो उसे आवाज देने के कोशिश करता है पर वो उसे देनी पाता फिर Suzanne देखती है कि Billy Josh को जानता है तो Billy से बुझती है कि Josh कहा गया है Billy उसे उसका पता देता है फिर वो उस fare में आती है ये day होता है तो वो fare चालू नहीं होती Billy फिर उस machine के पास जाता है और अपनी wish पूरी कर लेता है Suzanne फिर वहाँ आती है और उस card को देखती है Josh फिर उसे बात करता है और बोलता है कि मेरे पास million reason है कि मैं अपनी old life में वापच चला जाओ पर मुझे रहने के लिए एक ही reason है वो तुम हो और मैं यहाँ नहीं रुख सकता मुझे अपनी old life में फिर से वापच जाना चाहिए वो उसे बोलता है कि तुम भी मेरे साथ आ सकती हो पर वो उसे बोलती है कि मैं पहली बार भी छोटी रेज चुकी हूँ उसे अपना बचपन अच्छा नहीं लगता वो जौश से अपनी age पुछती है जौश बोलता है कि मैं 13 साल का हूँ सुजैन फिर उसे बोलती है कि और 10 साल में हम फिर से मिल सकते है अगर destiny ने चाहा तो हम फिर से एक हो जाएंगे फिर वो उसे अपने घर ड्रॉप कर देती है सुजैन उसे बोलती है कि तुम मुझे याद भी नहीं करोगे जौश बोलता है कि मैं तुमें कभी नहीं बुलूँगा फिर वो गाड़ी से उतरता है अपनी घर की तरफ चलने लग जाता है तभी उसके कपड़े बड़े होने लग जाते है और वो छोटा हो जाता है फिर से वो अपने 13 साल के रूप में वापस आ जाता है वो सुजैन को बाई करता है और घर में चला जाता है घर से हमें आवाज आती है कि उसकी मदर उसको देखकर बहुत ही खुश है फिर नेक्स दिन जोश और बिली हम फिर से एक साथ खेलते हुए दिखते यही यह मूवी खतम हो जाती है